और हे गाइस, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट वेलकम हमारे सेशन में। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator. आप देख रहे हैं हमारी क्लास करंट अफेयर शो, जहां पर हम आज की बात करेंगे कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमारे पास है। आई होप गाइस कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, मुझे लाइव देख पा रहे होंगे। जी हाँ, आप मुझे लाइव देख पा रहे हैं। Good morning guys, good morning. चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। और आई होप कि सब लोग क्लास में आ चुके हैं, ठीक है। गुड मॉर्निंग गाइस। देखो यार, वीडियो पे लाइक का रेशियो बड़ा कम होता है, तो मैं चाहता हूँ कि जितने लोग भी देख रहे हैं क्लास को वो लाइक कर दीजिए। अगर आपको क्लास पसंद नहीं आ रही है, डिसलाइक करना है, तो उसका रीज़न बताइए हमें यहाँ है कमेंट में। और जो बच्चे offline देख रहे हैं वो जरूर लाइक करें वीडियो को, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। और हमारे पास कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन आज आपके लिए है। <clears throat> तो आज रिपोर्ट इंडिसेस रैंकिंग नहीं है हमारे पास, सीधे हम चलेंगे अपॉइंटमेंट पर। और यहाँ पर हम बात करेंगे आपसे मिस्टर एन चंद्रशेखरन की। इनका नाम काफ़ी सुन रहे होंगे आप लोग न्यूज़ में, है ना। Mister N Chandrasekaran take charge as the Tata Digital chairman. Tata Digital chairman, Tata <clears throat> Tata Industries के बहुत सारे ग्रुप हैं दोस्तों, उसमें एक टाटा डिजिटल भी है, जहां पर आपको मतलब electronics gadgets, mobile phones, laptop ये सब मिलते हैं, इनके शोरूम होते हैं प्रॉपर। तो एन चंद्रशेखरन को टाटा डिजिटल का भी चेयरमैन अपॉइंट कर दिया गया है, ठीक है। पूरी इन्फॉर्मेशन आपके सामने देखिए दोस्तों। तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं देखिए, तो एन चंद्रशेखरन, ये नाम जानते हैं आप लोग, टाटा सन जो पूरी कंपनी मेन कंपनी है, तो टाटा सन्स के <coughs> executive chairman Mister N Chandrasekaran has formally taken charge as the chairman of the Tata Digital, ठीक है। तो टाटा सन्स क्या बेटा, ये मेन ग्रुप है, है ना, टाटा सन्स। तो टाटा सन्स के ये दोबारा से रीअपॉइंट हुए थे चेयरमैन। टाटा सन्स के चेयरमैन है ऑलरेडी, और अब ये क्या बन गए हैं, ये बन गए हैं टाटा डिजिटल के भी चेयरमैन, ठीक है। तो याद रखना इस पॉइंट को, ये हम लोग जानते भी हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन, और देखिए एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो he was reappointed as the chairman of the Tata Sons for another five year in February 2021। तो एन चंद्रशेखरन जी की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे हमने एक्स्ट्रा पॉइंट दिया आपको कि इन्हें अभी दोबारा से रीअपॉइंट किया गया था chairman of the Tata Sons main company. हम किसकी बात कर रहे हैं, एन चंद्रशेखरन जी की बात कर रहे हैं, फरवरी में, ठीक है। ये 2022 होना चाहिए, ये हम लोग पहले पढ़े हुए हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों, अब देखिए यहाँ पे अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको पढ़ाया था कि Tata Digital announce the launch of the super application Tata Neu. आजकल काफी ऐड भी आ रहा है ना, एक बंदे की शादी हो रही है तो उसके इसका ये चेन है, वो चेन है, वो चेन है, नहीं तो बोलते हैं अरे तुम्हारा तो टाटा न्यू की तरह है फैमिली, है ना। आप लोग शायद देख रहे होंगे आईपीएल में आ भी रहा आजकल काफी, है ना। तो Tata Digital announce the launch of the super application Tata Neu, N E U, तो ये भी आप लोगों को पता है, ठीक है। चलिए, तो ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी जहां पे हमने आपसे टाटा डिजिटल के चेयरमैन की बात की। ये कौन अपॉइंट हुए हैं, मिस्टर एन चंद्रशेखरन जी, जो कि टाटा सन्स के चेयरमैन हैं, ये रिपॉइंट हुए हैं, ठीक है। एक पॉइंट हमने ये बताया, और टाटा डिजिटल ने एक टाटा न्यू नाम का सुपर एप्लीकेशन लॉन्च किया, ये भी।
सर को सब ऐड याद है, पीहू पूछ रही है। जी पीहू जी बिल्कुल याद है, जी के फैकल्टी है तो याद होना ही चाहिए। अब मुझे कमेंट आपका याद रहेगा हमेशा, ये वाला है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें दोस्तों। हाँ, टाटा स्टील के नोएल नेवल, नो, नोएल नेवल टाटा भी अपॉइंट हुए हैं वाइस चेयरमैन। जी हाँ, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं गाइस। रिसेंटली बात करें गाइस तो आपको याद होगा mister N Chandrasekaran also appointed chairman of the Air India. आपको मैंने ये भी पढ़ाया हुआ इन्फॉर्मेशन, ठीक है, एयर इंडिया, तो ये भी याद है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे आपसे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की। हमारी नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन क्या होगी, ठीक है। चलो न्यूज़ नंबर टू की बात करें दोस्तों, और यहाँ पर हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया की बात करेंगे, ठीक है। Andrew McDonald appointed as the Australia's new head coach. Andrew McDonald ये ऑस्ट्रेलिया के नए मुख्य कोच अपॉइंट हुए हैं। ऑस्ट्रेलियन टीम की बात कर रहे हैं, यहाँ हम बात करें क्रिकेट मैच की बात, क्रिकेट की बात कर रहे हैं, ठीक। तो राइट नाउ ऑस्ट्रेलिया के जो क्रिकेट टीम के कोच थे इनका नाम था जस्टिन लैंगर। जस्टिन लैंगर को रिप्लेस करके ये अपॉइंट हो रहे हैं एंड्रयू मैकडोनल्ड, चार साल के लिए अपॉइंट हुए हैं, ठीक है। पूरी इन्फॉर्मेशन देखिए। अनीश बोल रहे हैं कि सर आप दिल पे ले लेते हैं, एक दिल ही हमारे पास है लेने के लिए, एक दिल ही तो है हमारे पास लेने के लिए, अब तुम किस पे लेते हो पता नहीं भाई, है ना, हमारे दिल ही लेने के लिए। Andrew McDonald appointed as Australia's new head coach. आइए पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दिखाते हैं, देखिए देखिए तो एंड्रयू मैकडोनल्ड है ना, has been appointed as the head coach of the Australians men's cricket team and has signed an agreement for four year contract, ठीक है। तो एंड्रयू मैकडोनल्ड की बात करें दोस्तों, ये ऑस्ट्रेलियाई पुरुष टीम के मुख्य कोच बन गए हैं, चार साल का इनका कॉन्ट्रैक्ट है, तो देख लीजिए। तो एक पॉइंट हमारे पास ये हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। McDonald take over the role of the Justin Langer. मैंने क्या बोला, तो जस्टिन लैंगर ने फरवरी मंथ में रिजाइन कर दिया था अपनी पोस्ट से, तो उनकी जगह पे मैकडोनल्ड को अपॉइंट किया चार साल के लिए, ठीक है। तो नाम देखें दोस्तों, एंड्रयू मैकडोनल्ड, ठीक, एंड्रयू मैकडोनल्ड। तो एंड्रयू मैकडोनल्ड अपॉइंट हुए हैं head coach of the Australian men's cricket team के, ठीक है, कोच बनेंगे चार साल के लिए। जस्टिन लैंगर ने इस्तीफा दिया था, इसकी वजह से इनको अपॉइंट किया गया। तो एक पॉइंट हमारे पास ये है, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, रीजन पॉइंट की बात करें, देख लीजिए यहाँ पे, तो सुनील चोरदिया, नाम सुना है आपने, पढ़ा भी है आपने मेरे ख्याल से, ठीक है। इनको चेयरमैन अपॉइंट किया गया था confederation of the Indian industry western region का फॉर द बाईस तेईस, C I I western region chairman Sunil Chordia. Next point देखिए, एशियन क्रिकेट काउंसिल ने जय शाह को फिर से अपना प्रेसिडेंट अपॉइंट कर लिया है एक साल के लिए, ये भी हमने पढ़ाई है आपको, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, और देखिए यहाँ पे, यहाँ क्या बात हो रही है टीसीएस कंपनी के। तो टीसीएस कंपनी ने फिर से मिस्टर राजेश गोपीनाथन को अपना एमडी सीईओ अपॉइंट किया। टीसीएस कंपनी, टीसीएस कंपनी ने फिर से राजेश गोपीनाथन को अपना एमडी सीईओ अपॉइंट किया पांच साल के लिए, मैंने पढ़ाया आपको। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने प्रोफेसर भूषण पटवर्धन को चेयरमैन अपॉइंट किया नास का, ये भी हम पढ़े हुए हैं, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट हमारे पास हैं दोस्तों, हम लोग याद है हम लोग सारी चीजें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो पहला सेगमेंट हम कंप्लीट करते हैं, नाम है अपॉइंटमेंट का। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे बुक्स एंड ऑथर की, ठीक है। तो बुक्स एंड ऑथर में हमारे पास कौन कौन सी, अरे सॉरी बैंकिंग फाइनेंस में हमारे पास कौन सी इंफॉर्मेशन है, पहली इंफॉर्मेशन आपके सामने देखिए दोस्तों। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फिनो पेमेंट बैंक की। आपने नाम सुना होगा फिनो पेमेंट बैंक, काफी न्यूज में रहता है ये। तो Fino payment bank to invest in PaySprint, Fino payment bank to invest in PaySprint, यानी फिनो पेमेंट बैंक पे स्प्रिंट में निवेश करेगा, मतलब कुछ शेयर एक्वायर करेगा। देखिए पूरी इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों, फिनो पेमेंट बैंक के बारे में हम बात कर रहे हैं आपसे, ठीक है। देखिए तो Fino payment bank has approve a minority strategic investment in fintech company PaySprint private limited up to 12.19%। यानी सिंपल लैंग्वेज में फिनो पेमेंट बैंक एक कंपनी है पे स्प्रिंट, उसमें 12.19% शेयर एक्वायर कर रहा है। फिनो बैंक फिनटेक कंपनी है पे स्प्रिंट, उसमें 12.19% एक्वायर कर रहा है। इससे क्या फायदा होगा देखिए यहाँ पे पे स्प्रिंट, तो पे स्प्रिंट जो कंपनी है बेसिकली ये एक फिनटेक कंपनी है which is offering next generation APIs in the area of insurance, investment, banking, payments and more. इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों? इसका मतलब ये, आप ये समझ लो कि पे स्प्रिंट कंपनी जो है वो अलग-अलग कंपनीज के लिए प्लेटफॉर्म डेवलप करती है, बेसिकली इन्वेस्टमेंट, बैंकिंग, पेमेंट, इन सब के लिए एपीआई मतलब प्लेटफॉर्म डेवलप करती है, समझ लो। तो इसमें शेयर एक्वायर करने से क्या होगा कि फिनो पेमेंट बैंक अपना जो प्लेटफॉर्म है उसे और ज़्यादा अपग्रेड कर सकता है ना। तो फिनो पेमेंट बैंक ने 12.19% शेयर एक्वायर कर लिए हैं पे स्प्रिंट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में। इतना ही पढ़ना है बस आपको, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़े दोस्तों, सिंपल सा पॉइंट है। Fino payment bank headquarter Mumbai, MD CEO Rishi Gupta ji. अगर हम फिनो की बात करें दोस्तों, देखिए फिनो कहाँ कहाँ न्यूज में था, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको याद होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने फिनो पेमेंट बैंक को अप्रूवल दिया था for the international remittance business. मतलब आरबीआई ने फिनो पेमेंट बैंक को बोल दिया कि तुम्हारे कस्टमर जो हैं वो इंटरनेशनली फंड ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन ये ट्रांसफर कैसे होगा? ये transfer reserve bank of India के ही एमटीएसएस से होगा, money transfer service scheme, MTSS, money transfer service scheme. दोस्तों ध्यान सुनो, मनी ट्रांसफर सर्विस स्कीम एक स्कीम है जिसके तहत आप पैसा केवल रिसीव कर सकते हैं, आप मतलब ये वन वे होता है, ये वन वे होता है, और एक बार में इसकी लिमिट होती है पच्चीस सौ डॉलर, ठीक है, पच्चीस सौ डॉलर एक बार में, हाँ। तो ये भी याद रखिएगा। तो यहाँ पर हम एमटीएसएस की बात कर रहे हैं, तो रिजर्व ये बड़ा अच्छा पॉइंट है और काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये याद रखिएगा, पहला पॉइंट। नेक्स्ट देखिए, Fino payment bank has appointed Indian actor Pankaj Tripathi as its brand ambassador, first brand ambassador Pankaj Tripathi, कालीन भैया मिर्जापुर वाले है ना, वही है ये, ठीक है, देख लीजिएगा।
आगे बढ़े दोस्तों, देखिए नेक्स्ट पॉइंट। चलिए अब तीसरे पॉइंट की बात करेंगे जो बड़ी न्यूज़ हमारे पास है, ठीक। यहाँ वर्ल्ड बैंक की बात कर रहे हैं। वर्ल्ड बैंक ने भारत की ग्रोथ रेट को जो बाईस तेईस मतलब जो फाइनेंशियल हमारा चल रहा है उसमें कटौती कर दी है एट परसेंट की, और मेन रीजन वही है रशिया यूक्रेन क्राइसिस, ठीक है। आइए पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, तो वर्ल्ड बैंक ने भारत की ग्रोथ रेट को फॉर द फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस जो हमारा अभी चल रहा है, ठीक है, इसमें जो है ये पेन कभी कभी धोखा देता है, हाँ, टू एट परसेंट फ्रॉम एट पॉइंट सेवन परसेंट। तो पहले वर्ल्ड बैंक ने एट पॉइंट सेवन परसेंट बोला था इंडिया का ग्रोथ करेगी, अभी एट परसेंट कर दिया है, ठीक है। तो ये देखिए वर्ल्ड बैंक का ये इन्फॉर्मेशन है, वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्शन है, तो ये इंपॉर्टेंट भी एग्जाम के लिए, ठीक है, इसे याद रखिएगा। तो वर्ल्ड बैंक ने इंडिया की GDP growth rate for the financial year 2023 8% बोल दिए फ्रॉम द 8.7%, ठीक है। देखिए दोस्तों आगे देखिए, इसके अलावा World Bank also cut a full percentage point of the growth outlook for the South Asia to 6.6%, यानी इंडिया का 8% कर दिया है और साउथ एशिया की बात करें तो साउथ एशिया का 6.6% कर दिया है, excluding Afghanistan. World bank Afghanistan को काउंट नहीं करता है इसमें, क्योंकि वर्ल्ड बैंक के नॉर्म्स के हिसाब से नहीं काम करते हैं ये तालिबान के नेता जो हैं, पॉलिटिशियंस जो हैं। तो वर्ल्ड बैंक साउथ एशिया की ग्रोथ रेट को 6.6 बोला, एक्सक्लूडिंग अफगानिस्तान, ठीक है। एक पॉइंट हमारे पास ये है। आगे देखिए दोस्तों, बस इतने पॉइंट हैं। तो वर्ल्ड बैंक ने फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए इंडिया की जो ग्रोथ रेट है उसका प्रोजेक्शन कट कर दिया है, 8.7 से 8 कर दिया है। एंड अगर हम बात करते हैं साउथ एशिया के 6.6% कर दिया, तो ये दो पॉइंट आपको याद रखने हैं बस। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर रीजन पॉइंट, रीजन पॉइंट का मतलब जैसे फिक्की, फिक्की ने भारत की ग्रोथ रेट को फॉर द फाइनेंशियल ईयर 22-23 कितना बोला है, 7.4% बोला है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 7.5% बोला है, मैंने ये पढ़ाया आपको, ठीक है। क्रिसिल ने कितना बोला है, क्रिसिल ने 7.8% बोला हुआ है। मॉर्गन स्टैनली ने 7.9% बोला हुआ है। मूडीज ने कट किया हुआ है, और ये बेसिकली मूडीज ने GDP forecast for the calendar year मतलब जैन टू दिसंबर 22 के लिए 9.1% बोला हुआ है, ठीक है। ओईसीडी की बात करें तो ओईसीडी ने फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए कितना बोला है, 8.1% और 24 के लिए 5.5%। अंकटैड ने 2022 के लिए इंडिया का 4.6% बोला है। इकरा ने 7.2% बोला है। ये सब एक साथ याद नहीं हो पाएगा आपको, हालांकि मैंने पढ़ाया हुआ है, तो आराम से बैठ के ये लिस्ट रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है, आराम से, कोई जल्दीबाजी नहीं है। जो नए बच्चे हैं वो परेशान ना हो यहाँ पर, ये क्या हो रहा है हमारे साथ, ऐसे हम याद नहीं कर पाएंगे। तो नए बच्चे सुन लें, ये हम पहले करवा चुके हैं, ये केवल रिवीजन करवा रहे हैं आपको। रिवीजन आपको ये एहसास दिलाता है कि क्या आपने अपना पूरा समर्थन जो दिया current affairs को देना चाहिए दिया आपने, तो ये आपको एहसास दिलाता है। भाई दुनिया में अगर हम चलते हैं तो हमें झटका लगना चाहिए, तभी तो हम सोचते हैं कि यार क्या हो गया, अच्छा पढ़े नहीं है चीज़, एग्जाम में आ गई तो है ना, होना चाहिए सर। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की। देखिए ये बड़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको हम देंगे दोस्तों। देखिए three general insurance company share capital increase by the government of India. दोस्तों अगर हम बात करते हैं हमारे देश में सरकारी इंश्योरेंस कंपनी की, तो इंश्योरेंस से पहले एक बात जान लो कि हमारे देश में दो तरह के इंश्योरेंस होते हैं, एक लाइफ इंश्योरेंस, लाइफ का इंश्योरेंस, और एक जनरल इंश्योरेंस। जनरल इंश्योरेंस का मतलब क्या हो गया, हेल्थ इंश्योरेंस हो गया, उसमें आपका कोई बिजनेस है उसका इंश्योरेंस, गाड़ी का इंश्योरेंस, बाइक का इंश्योरेंस, ये सब जनरल इंश्योरेंस में आते हैं। तो हमारे देश में जनरल इंश्योरेंस में चार कंपनी काम करती है, चार कंपनी, ठीक। एन आई ए सी एल ये बड़ी कंपनी है, इसको छोड़ दीजिए आप, एन आई ए सी एल छोड़ दीजिए, बाकी तीन कंपनी की बात कर रहे हैं। तो भारत सरकार ने इन तीनों कंपनी, नाम मैं बताऊंगा आपको आगे, इन तीनों कंपनी के शेयर कैपिटल को बढ़ा दिया है। क्या है पूरी इंफॉर्मेशन, ध्यान से देखिएगा। देखिए दोस्तों जितना बोले उतना ही पढ़ना आपको, ठीक है। देखिए तो three public sector general insurance company, यानी तीन सरकारी जनरल इंश्योरेंस कंपनी, नाम क्या है इनके, देखो नेशनल कंपनी लिमिटेड, ये अलग कंपनी है, एन आई ए सी एल अलग है, ये एन आई सी एल है, एक एन आई ए सी एल है तो वो अलग कंपनी, न्यू इंडिया इंश्योरेंस, उसकी हम बात ही नहीं कर रहे हैं, ये एन आई सी एल है, वो एन आई ए सी एल है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। तो एक है आपका N I C L national company limited, दूसरा है ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड, और तीसरा है United India insurance company limited. तो भारत सरकार इन तीन इंश्योरेंस कंपनी की कैपिटल को बढ़ा रही है, ठीक है। तो, अ, इनकी कैपिटल बढ़ा रही है, कितनी बढ़ा रही है उसकी हम बात करें। देखिए दोस्तों, this will allow for a capital inflow of 5000 crore rupees into these businesses. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन कंपनी में डाल रही है 5000 करोड़ रुपए, ठीक, यानी कि तीन कंपनी है तो तीनों कंपनी में 5000 करोड़ रुपए, ईच की बात नहीं हो रही है, total amount is 5000 crore rupees. कैसे देखो यहाँ पे देखो ध्यान से, थोड़ी बड़ी इंफॉर्मेशन है, कुछ इंफॉर्मेशन छुपेगी आपसे, लेकिन मैं बता दूंगा, वही पढ़ना है केवल आपको, ठीक है। देखिए दोस्तों क्या बोला गया है, देखो अब यहाँ क्या बोला गया है, यहाँ बोला गया कि authorise share capital of the entities are increase. कैसे देखो, देखो क्या बोला गया कि इनेबल 3700 करोड़ रुपए नेशनल इंश्योरेंस में, 1200 करोड़ रुपए ओरिएंटल इंश्योरेंस में, and 100 crore rupees in the United insurance में। आप जोड़ दो तो 5000 करोड़ रुपए ऐसे दिए गए हैं। सबसे ज्यादा पैसा दिया गया है नेशनल इंश्योरेंस में, 3700 करोड़ रुपीस, ओरिएंटल में 1200 करोड़ रुपीस एंड यूनाइटेड में 100 करोड़ रुपीस, ठीक है दोस्तों बात समझ में आई? मैं जितना बोल रहा हूं उतना ही पढ़ो केवल, जितना बोलो उतना ही पढ़ो केवल। तो एन आई सी एल में कितना, 3700, ओरिएंटल में 1200 और यूनाइटेड में 100 करोड़ रुपीस। तो इस तरह से 5000 करोड़ रुपए जो है वो डिवाइड किए गए हैं, ठीक है। इतना देख लो पहले, अभी ये मत पढ़ो जितना लिखा है, जो मैं बता रहा हूँ वो पढ़ो केवल, ठीक। आगे बढ़ते हैं, देखो अब की हाईलाइट की बात करें, the permitted capital for the national insurance will now will be 15,000 crore rupees. यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि जितना पैसा गवर्नमेंट ने लगाया तो एनआईसीएल की जो कैपिटल हो गई है वो 15,000 करोड़ रुपए हो गई है, ठीक है, from the 7500 crore rupees, ठीक, 15,000 करोड़ रुपए। और देखो ओरिएंटल की बात करें तो ओरिएंटल की हो गई है 7,500 करोड़ रुपए फ्रॉम द 5,000, ठीक। और देखो यूनाइटेड इंडिया कितनी हो गई है, ये हो गई है आपकी 7500 करोड़ हो गई है। ये देखो यहाँ पे, मतलब तीनों की कैपिटल कितनी बढ़ी है वो हम देख लें तो एनआईसीएल की हो गई है आपकी 15,000 करोड़ रुपए, ठीक है, इतना ये याद कर लो पहले। फिर ओरिएंटल की आपकी हो गई है 7500 करोड़ रुपीस अब फ्रॉम, ठीक है, और यूनाइटेड की हो गई है 7500, यानी कि यूनाइटेड की और ओरिएंटल की 7500 7500 ऐसे याद कर लो। और एनआईसीएल की कितनी हो गई है 15,000 करोड़ रुपीस, इस तरह याद कर लो, ठीक। दोस्तों ध्यान दो, तो जो मैंने बताया है उतना पढ़ना है आपको, जितना पढ़ने बताया, ठीक है। तो इतनी कैपिटल हो गई है गवर्नमेंट के पैसे लगाते ही, एक्चुअली में टोटल ओवरऑल वैल्यूएशन बढ़ती है ना। आपने शार्क टैंक में देखा था ना, कैसे बोलते थे हम लोग कि इतने कैपिटल के लिए इतनी परसेंट इक्विटी, तो ओवरऑल वैल्यूएशन बढ़ती है, तो इसीलिए कैपिटल इतनी बड़ी है। अपना दिमाग मत लगाना कि सर ये तो यहाँ पे इतना पैसा लगा गया, कैसे बढ़ गया इतना, ये ओवरऑल वैल्यूएशन बढ़ती कंपनी की, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारा ये हो गया, ठीक। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखो यहाँ पे तो जितने पॉइंट मैंने बताया वो याद कर लो। अब देखो क्या बोला गया, सुनो। तो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने क्या किया था 2018-19 के बजट में, इन्होंने क्या बोला था कि जो हमारी ये तीन public sector general insurance company है, इनको आपस में मर्ज कर देंगे। किनको? फिर देखो एनआईसीएल को, यूआईएसीएल को और ओरिएंटल को मर्ज कर देंगे और एक सिंगल इंश्योरेंस कंपनी बना देंगे। एनआईएसीएल पहले से ही काम कर रही है, बड़ी कंपनी है, तो एनआईसीएल और एक दूसरी, मतलब दो कंपनी यहाँ पर हो जाएंगे, बाकी तीन कंपनी को मर्ज के एक कंपनी बनाएंगे, लेकिन अभी हुआ नहीं है वो। तो ये कहा गया था गवर्नमेंट के द्वारा, पता नहीं ये होना है कि नहीं होना है, नहीं मालूम हम लोगों को, ठीक है। तो देख लीजिए, अगर पॉइंट क्लियर हो तो हम आगे बढ़े फिर आपसे, ठीक दोस्तों। तो ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान देना पड़ेगा। भारत सरकार ने तीन कंपनी में 5,000 करोड़ रुपए लगाए। लगाने से फायदा ये हुआ कि एनआईसीएल की कैपिटल बढ़ गई, 15,000 करोड़ रुपए हो गई। उसके बाद आपका यूआईसीएल और ओरिएंटल, इन सबकी 7500 7500 हो गई, है ना। इतना पढ़ लिया आपने। और फिर उसके बाद मैंने क्या बोला आपसे कि मतलब ये बोला था हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने 18-19 बजट में कि हम तीनों को मर्ज करेंगे। अभी मर्ज तो नहीं किया फिलहाल, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
अब नेक्स्ट इंफॉर्मेशन आपके सामने, यहां पर हम बात करने वाले हैं कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में। Kotak Mahindra bank launches digital platform Fin. तो कोटक महिंद्रा बैंक अपना एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च कर रहा है फिन, ठीक। और ये प्लेटफॉर्म जो होगा, ये प्लेटफॉर्म होगा आपके बिजनेसमैन के लिए, जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं, कंपनीज, कॉर्पोरेट, उनके लिए फिन, ठीक है। देखिए दोस्तों, तो कोटक महिंद्रा बैंक की हम बात कर रहे हैं, तो Kotak Mahindra bank has launch Kotak Fin app, Kotak Fin platform, a new enterprise platform designed specifically for the business banking and the corporate client, ठीक है। तो कहने का मतलब दोस्तों क्या, ये हमारे आपके लिए नहीं है, we are retail, retail customer. Banking में हम कौन है? Retail customer. ये हमारे लिए नहीं है, ये है बड़े बड़े बिजनेसमैन के लिए, मतलब उनके लिए कौन से प्रोडक्ट आए हैं, नए लोन आए हैं, नए टाइप से कार्ड्स आए हैं, ये उनके लिए केवल है ना। तो कोटक महिंद्रा बैंक ने लॉन्च किया है कोटक फिन, एफ वाई एन, याद कर लीजिएगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। Kotak Mahindra bank headquarter Mumbai, CEO Uday Kotak and tagline let's make money simple, let's make money simple, ठीक है। आगे बढ़िए। अगर हम कोटक महिंद्रा बैंक की बात करें, कौन सी इंफॉर्मेशन है इनके पास, तो कोटक महिंद्रा बैंक ने और इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने मिलकर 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 एक co branded fuel credit card launch किया था, ठीक। रिसेंटली में कोटक महिंद्रा बैंक ने और एक्सिस बैंक ने open network for digital commerce में 7.84% शेयर परचेस किए थे, ये भी आपको मैं पढ़ा चुका हूं, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। देखिए गोदरेज, दोस्तों आप लोग जानते हैं गोदरेज इंडस्ट्रीज, भाई इसके इलेक्ट्रॉनिक्स में ये है, सिक्योरिटीज में ये है, बहुत सी जगह पे है। Godrej Industries announce launch of the Godrej Capital, ठीक। तो गोदरेज इंडस्ट्रीज जो है ये अपनी नई कंपनी लेके आ रही है गोदरेज कैपिटल। गोदरेज कैपिटल का मतलब यहां पर हम बात करेंगे म्यूचुअल फंड कंपनी की, ठीक है, ठीक, याद रखिएगा। तो Godrej Industries announces launch of Godrej Capital. आपके एग्जाम में क्वेश्चन क्या बन सकता है कि Godrej company mutual fund business में आ रही है, किस नाम से? गोदरेज कैपिटल। और इसमें कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है हमको। देखिए दोस्तों, तो Godrej Industries Limited has announced the launch of the Godrej Capital Limited, ठीक है, ये हमें क्लियर है। और इससे पैसा कौन लगाएगा, देखो यहाँ पे ये पॉइंट नहीं, देखो तो यहाँ पे क्या बोला गया कि अब ये जो आपका गोदरेज कैपिटल लिमिटेड है is a subsidiary of the GIL, मतलब गोदरेज इंडस्ट्री लिमिटेड, ठीक। इसका मतलब देखो मैं सिंपल करता हूँ, ये नहीं पढ़ना आपको, ठीक है, मैं सिंपल करता हूँ। देखो तो Godrej Industry Limited has committed to invest rupees fifteen hundred rupees in the capital of GCL, ठीक है। अगर इस पूरी न्यूज को मैं समझूं तो पूरी न्यूज में कोई दम नहीं है, आप केवल इतना समझो दोस्तों, गोदरेज इंडस्ट्रीज लिमिटेड की एक कंपनी आ रही है गोदरेज कैपिटल, जिसकी कैपिटल 1500 करोड़ रुपए होगी। बस इसमें कुछ भी नहीं पढ़ना आपको, जो लैंग्वेज मैंने बोली उस लैंग्वेज को याद कर लो बस, बाकी पूरी न्यूज में कुछ और है नहीं एक्स्ट्रा, ठीक है। हम आगे बढ़ रहे हैं। तो ये हमारा एक पॉइंट ये था जो हमने पढ़ा दिया आपको, ठीक। इसमें कुछ एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना आपको, इतना ही पढ़ लो बस, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं गाइस। तो अगर कल हम बात करें तो कल हमने बात की थी प्रधानमंत्री संग्रहालय के बारे में, पीएम म्यूजियम के बारे में, ठीक है। और रात वाली Class में हमने काफी क्वेश्चन भी कराए थे आपको। तो Paytm become the official digital payment partner for the PM museum. तो पेटीएम पीएम संग्रहालय के आधिकारिक डिजिटल भुगतान भागीदार बन गया है। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, अगर पीएम म्यूजियम देखना है आपको तो आपको टिकट खरीदना पड़ेगा। तो टिकट के लिए आप कैसे करोगे, या तो आप कैश दो या आप ऑनलाइन पेमेंट करो क्यूआर कोड से। तो वहां पर आपको पेटीएम का क्यूआर कोड मिल जाएगा। तो Paytm officially digital payment partner बन गया है पीएम म्यूजियम का, ठीक है। अच्छी इंफॉर्मेशन है ये, देख लो। तो पेटीएम, ये हम पेटीएम की बात कर रहे हैं, पेटीएम की मेन कंपनी कौन सी है, 197 कम्युनिकेशन। तो Paytm become an official digital payment partner of the PM museum in Delhi. तो ये अच्छी इंफॉर्मेशन है, इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। PM Modi was the first person to buy the ticket through the EDC machines. तो वहां पे जो मशीन्स लगी हैं तो पीएम मोदी पहले पर्सन थे जिन्होंने टिकट खरीदा, ये देख लीजिएगा। अगर हम पेटीएम की बात करें गाइस, तो मैंने कुछ दिन पहले आपको पढ़ाया भी था, ठीक, कि पेटीएम और Indian railway catering and tourism corporation के बीच में एग्रीमेंट हुआ है। जो कियोस्क मशीन्स, मतलब टिकट वेंडिंग मशीन से आप टिकट खरीदते हैं, तो वो पेटीएम के थ्रू उसके ट्रांजैक्शंस होंगे अक्रॉस ऑल स्टेशन। ये मैंने पढ़ाया आपको। Paytm Payment Bank Limited has announced that it is an official acquiring partner for the e-rupee vouchers. ये भी मैंने पढ़ाया आपको। ये दोनों इन्फॉर्मेशन काफी जरूरी है दोस्तों। Paytm payment bank e rupee vouchers का ऑफिशियली एक्वायरिंग पार्टनर बन गया है। और अगर हम ई रूपी वाउचर की बात करें तो मॉनेटरी पॉलिसी जो इसके पहले आई थी उसमें ई रूपी की लिमिट को दस हजार से बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दिया गया है। ये भी मत भूलिएगा, ठीक है दोस्तों। ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस। और देखिए तीसरी इंफॉर्मेशन काफी अच्छी है दोस्तों। एक्चुअली क्या है कि हमारे देश में वन नेशन वन कार्ड की स्कीम आ रही है। मतलब कि आप लोग को ऐसे डेबिट कार्ड मिलेंगे, ऐसे कार्ड्स मिलेंगे बैंक के थ्रू, जिसके थ्रू आप मेट्रो, रेलवे, बसेस, मतलब कहीं पर भी वो कार्ड आप चला सकते हैं। अभी क्या होता है, अभी ये होता है कि आपको दिल्ली मेट्रो चलना है, आपने डीएमआरसी का कार्ड लिया हुआ है, फिर आपको बस से चलना है तो बस के लिए अलग आपने किया व्यवस्था की हुई है। अब ऐसा खत्म हो जाएगा, पूरे देश में एक कार्ड चलेगा केवल, मोबिलिटी कार्ड। देखो तो पेटीएम पेमेंट बैंक ने लॉन्च भी कर दिया है अपना क्या, Paytm transit card, which aim to provide millions of Indians with a single fiscal card for all of their daily needs, including metro, railways, state-owned buses, toll plaza, parking charges, सब जगह ये लगेगा। तो ये भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज की इंफॉर्मेशन काफी इंपॉर्टेंट थी बैंकिंग फाइनेंस की, जो हमने करा दी आपको। अब आगे बढ़ेंगे, नेशनल न्यूज की बात करेंगे। नेशनल न्यूज में हमारे पास आपके लिए कौन कौन सी इंफॉर्मेशन है, पहली इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों। तो माई गव, जीओवी, माई गव प्लेटफॉर्म जो है लॉन्च सबका विकास महाक्विज to promote awareness on the schemes. मैंने कुछ दिन पहले भी आपको ये स्कीम पढ़ाई थी, ये न्यूज़ पढ़ाई थी, लेकिन मैंने ये नहीं बताया था कि वो कौन सी पहली स्कीम होगी जिस पर एमसीक्यूज होंगे। अब देखिए, तो माई जी ओ वी लॉन्च सबका विकास महाक्विज to promote awareness on the schemes, यानी सरकारी योजनाओं के बारे में कितना आप जानते हैं। तो सरकारी योजनाओं को प्रमोट करने के लिए माई जी ओ वी सबका विकास महाक्विज लॉन्च किया, ठीक है। देखिए दोस्तों पूरी इंफॉर्मेशन देखिए, तो माई जी ओ वी की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो माई जी ओ वी एक प्लेटफॉर्म है गवर्नमेंट का, ठीक। इसने सबका विकास महाक्विज सीरीज लॉन्च की है under the ministry of the electronics and the IT. यानी आपके एग्जाम में क्वेश्चन क्या बन सकता है, पहले तो किस प्लेटफॉर्म ने सबका विकास महाक्विज लॉन्च किया, माई जी ओ वी। महाजीव ने किस मिनिस्ट्री से मिलकर सबका विकास महाक्विज लॉन्च किया, तो ministry of information electronics and IT. तो ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए एम क्या है, to create awareness among the citizen about the schemes and initiative of the government, यानी सरकार की योजनाओं और उनके पहल के बारे में नागरिकों में अवेयरनेस पैदा करना, ये ऑब्जेक्टिव है। तो ये रटना है नहीं, आपको मालूम है आपको, ठीक है। देखिए अच्छा, the scheme was launch on the birth anniversary of the Bharat Ratna doctor Baba Saheb Bhimrao Ambedkar, यानी किसके जन्मदिन के मौके पर ये लॉन्च हुआ, तो अंबेडकर जी के। और क्या कौन सा एडिशन था उनका, वन थर्टी वन था एडिशन था, बर्थ एनिवर्सरी, है ना, ये भी याद कर लीजिएगा। आगे देखिए, the first quiz was on Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana under the ministry of consumer affairs food and public distribution. ये तो हम लोग देना चाहिए हम लोग को। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कितनी बार इसका एक्सटेंशन किया गया, एक्सटेंशन से कितना पैसा और देना पड़ा गवर्नमेंट को, कब ये लॉन्च हुआ, ये तो आप ही दे सकते हो आराम से, है ना। तो पहली क्विज जो है वो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना पर होगी, तो ये देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो हमने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे दी है, देख लो फिर से एक बार, फिर से पूरी पूरा देख लो। तो माई जी ओ वी पोर्टल जो है <coughs> ये सबका विकास महाक्विज लॉन्च किया, कब लॉन्च किया, 14 अप्रैल को लॉन्च किया, क्योंकि उस दिन बर्थ एनिवर्सरी थी बाबा साहब अंबेडकर की। बाबा साहब अंबेडकर की 131 बर्थ एनिवर्सरी थी। ये जो महा गवर्नमेंट, ये जो माई गॉव जो है जिसने ये महाक्विज लॉन्च किया है, वो ministry of electronics and IT के साथ मिलकर लॉन्च किया है। और पहला क्विज किस पे था, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा, आपके सामने पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अच्छे से हो गई और इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। ये हमारी पहली इन्फॉर्मेशन थी। आगे बढ़ते हैं, देखिए रिवीजन पॉइंट की बात करते हैं, ठीक है। देखिए अगर हम बात करें तो the ministry of the housing and urban affairs has organized India Water Pitch Pilot Scale Startup Conclave. India Water Pitch Pilot Scale Startup Conclave कहां पे, दिल्ली में हुआ, ठीक है। देखिए दिल्ली में हुआ। The conclave was inaugurated by the Hardeep Singh Puri ji, ठीक है। The challenge has been launch on the my Gov platform.
तो देख लो यहाँ पे ministry of the housing and urban affairs has organise India water pitch pilot scale startup conclave. ये एक तरह का चैलेंज है ताकि दोस्तों मतलब कि वाटर सेक्टर में हम क्या कर सकते हैं, कैसे काम कर सकते हैं उसके लिए, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और देखिए दोस्तों यहाँ पे माई जीओवी की बात करें हम लोग, my GOV under the ministry of electronics and IT and UN women, ठीक, has jointly launch Amrit Mahotsav Shri Shakti innovation challenge 21 to encourage technology solution develop by the women entrepreneur. ये भी मैंने पढ़ाया आपको। Amrit Mahotsav Shri Shakti innovation challenge launch by the my GOV and UN women. UN women का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, इसे भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे आपसे, और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं इंटरनेशनल न्यूज की, ठीक है। इंटरनेशनल न्यूज में अगर हम बात करें, बात करें तो यहाँ पर एक पॉइंट आपके लिए है, अच्छी खबर आपके लिए। इजिप्ट अभी तक अपना जो गेहूं है वो परचेस करता था रशिया यूक्रेन से, लेकिन रशिया यूक्रेन क्राइसिस के बाद अब इजिप्ट ने भारत की तरफ रुख किया और Egypt approves India as wheat supplier, और इजिप्ट ने इंडिया को as a wheat supplier approval दे दिया है, यानी इजिप्ट अब गेहूं है इंडिया से खरीदेगा। देखिए पूरी information. Egypt which is one of the largest importer of wheat from Ukraine and Russia has approved India as a wheat supplier. इसकी जानकारी पीयूष गोयल जी ने दी है। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है Egypt is looking to import 1 million ton of wheat from India and would need two lakh forty thousand ton in April 2022। ठीक है, तो ये सब डेटा आपको याद नहीं करना है, आप केवल इतना देख लो कि मतलब हाँ इंडिया को एक मार्केट और मिल गया इजिप्ट का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, मोहम्मद सालाह फुटबॉल प्लेयर यहीं का है जी, मन्नू मिश्रा जी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, बुक्स एंड ऑथर की बात करते हैं। बुक्स एंड ऑथर में हमारे पास आपके लिए Egyptian pound is the currency, या एग्जैक्टली, ठीक है। बुक्स एंड ऑथर की बात करते हैं। यहाँ पे मयूरी पूछ रहे हैं कि सर आपकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे इसके पहले भी। देखिए पीडीएफ के लिए आप एक काम करेंगे, जब वीडियो खत्म हो जाएगा तो वीडियो के नीचे टेलीग्राम चैनल मिलेगा आपको bankers way का, वो ज्वाइन कर लीजिए आप लोग, वहां मिल जाएंगे सारे पीडीएफ आपको, ठीक है। चलिए बुक्स एंड ऑथर, तो एक नई बुक आई है भाई, हम लोग जानते हैं 14 अप्रैल को बाबा साहब का, अ, मतलब बर्थ एनिवर्सरी था। The boy who wrote a constitution, the boy who wrote a constitution, इस बुक के बारे में हम बात कर रहे हैं आपसे, ठीक है। देखिए दोस्तों पूरी बात, तो बुक का नाम क्या है, किताब आ रही है, बुक का नाम the boy who wrote a constitution, authored by the Rajesh Talwar ji, authored by the Rajesh Talwar ji. किसने पब्लिश किया ये छोड़ दीजिए आप लोग, तो बुक का नाम, ऑथर का नाम आपको याद होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको हम दिखाते हैं, अगर मैं आपसे पूछूं कि Soli Sorabjee life and times, ये बुक के ऑथर कौन है, तो आपको याद होगा अभिनव चंद्रचूड़ जी, मैंने पढ़ाया था आपको। On board test trial triumph my years in BCCI, Ratnakar Shetty की ये बुक है, ठीक। और देखिए The queen of Indian pop, the authorised biography of the Usha Uthup, तो इसके ऑथर विकास कुमार झा हैं, ओरिजिनल ऑथर, ठीक है। और इनकी जो बच्ची हैं सृष्टि झा, इन्होंने ट्रांसलेट किया था, ऑथर विकास कुमार झा ही हैं। द ब्लू बुक तो अमिताभ कुमार, हमने पढ़ा हुआ है इसको भी अच्छे से। उंगलिल उरुवन, ये M K Stalin, chief minister of the Tamil Nadu, इनकी ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है। तो ये सब पॉइंट है जो कि आपको याद होने चाहिए। दोस्तों स्पोर्ट्स की बात करेंगे, स्पोर्ट्स में आज आपके लिए हम कौन सी इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं, ठीक है। तो स्पोर्ट्स में हम लेकर आए हैं पहले information, Tim Southee win the Sir Richard Hadlee medal at the New Zealand cricket award. New Zealand cricket award में सबसे बड़ा जो प्राइज होता है वो सर रिचर्ड हैडली होता है मेडल, और इस बार वो टिम साउदी को मिला। टिम साउदी जो कि राइट now भी आईपीएल खेल रहे हैं, और किस टीम से खेल रहे हैं आईपीएल अभी है, शायद नाइट राइडर्स खेल रहे हैं क्या शायद, आई एम नॉट कंफर्म, नहीं भूला मैं। देखो तो न्यूजीलैंड के पेस बॉलर टिम साउदी की बात करें, has been awarded the Sir Richard Hadlee medal at the New Zealand cricket awards, ठीक है, टिम साउदी। और टिम साउदी को पहली बार ये अवार्ड मिला है, फर्स्ट टाइम ये कि यार ना, हाँ वेरी गुड, तो पहली बार ये अवार्ड मिला है, ठीक है। देखिए दोस्तों, this is Southee's first Sir Richard Hadlee medal in his 14 year long career. तो साउदी को पहली बार ये अवार्ड मिला है उनके 14 साल करियर में। He has been awarded for his consistency throughout the, ठीक है, तो मतलब 21-22 सीजन काफी बढ़िया इन्होंने किया, इसीलिए इनको मतलब ये अवार्ड मिला है, ठीक है दोस्तों। तो टिम साउदी को 14 साल करियर में पहली बार सर रिचर्ड हैडली मेडल मिला है। ये न्यूजीलैंड का सबसे बड़ा मेडल होता है क्रिकेट में, ठीक है, याद रखिएगा। आगे देखिए दोस्तों, the Sir Richard Hadlee medal is the highest cricketing honour of the New Zealand, तो ये आपको मालूम ही चल गया। अच्छा, इसके अलावा और कौन से अवार्ड बांटे गए देखिए, तो ये पूरे अवार्ड मैंने आपके सामने यहाँ पे दे दिए। जैसे international women's T twenty player of the year का अवार्ड ये मिला है सोफी डिवाइन को मिला है, ठीक है। International men's T twenty player ये ट्रेंट बोल्ट को मिला है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, मैं टिक कर दे रहा हूँ, ठीक है, ठीक। और women super smash player of the year तो ये मिला है एमिली केयर को मिला है, ठीक है। और देखिए men super smash player of the year तो ये मिला है आ, माइकल ब्रैकवेल को मिला है, ठीक है। तो एक पॉइंट ये हो गया, ठीक है। इंटरनेशनल वुमेन ओडीआई प्लेयर का अवार्ड ये मिला है एमिलिया केर को मिला है, ठीक है। इंटरनेशनल मेंस ओडीआई प्लेयर ये मिला है विल यंग को। एक क्वेश्चन ये आपका बन सकता है, ठीक है, देख लीजिए, बहुत सारे अवार्ड हैं। और देखिए Wisner's cup for the first class bowling ये मिला है टिम साउदी को मिला है। तो मैं जिस पर तीन मैंने टिक किया आपको, आप वो तो देख लेना, बाकी आपकी मर्जी, आप पूरा पढ़ो और अच्छी बात है।
New Zealand umpire of the year ये मिला है क्रिस जेफरे को मिला है, ठीक है, तो आप देख लेना, ठीक है, मैंने चार टिक कर दिए इस पर, बाकी आपके ऊपर है, आप चाहो पूरा पढ़ लो। ये न्यूजीलैंड का अवार्ड है, तो अपना अवार्ड है, बहुत बहुत सारे क्वेश्चन नहीं बनेंगे, तो दो तीन क्वेश्चंस बन सकते हैं जो मैंने टिक कर दिया आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट की, street child cricket world cup 2023 में इंडिया में होगा। स्ट्रीट चाइल्ड वर्ल्ड कप, देखो तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम स्ट्रीट चाइल्ड वर्ल्ड कप की बात कर रहे हैं और ये तेईस में होने वाला है, ठीक है, इंडिया में। इसकी खास ये है कि इसमें जेंडर से मतलब नहीं होता, इसमें मेल फीमेल दोनों लोग खेल सकते हैं। Street child cricket world cup 2023 hosted by India. देखिए पूरी इंफॉर्मेशन दोस्तों, देखिए क्या यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, the street child cricket world cup 2023 will be hosted by the Street Child United and Save the Children India. ये कुछ संस्थाएं हैं, तो देखो कौन ये करा रहा है, तो स्ट्रीट चाइल्ड यूनाइटेड एक पॉइंट ये हो गया, and Save the Children India ये हो गया। तो ये बन सकता है क्वेश्चन आपसे कि street child cricket world cup 2023 India में होगा, hosted by Street Child United and Save the Children India, इन दो संस्थाओं ने इसे होस्ट किया है, होस्ट करेंगे, ठीक है। अब देखो this world cup will be held in the September, ठीक है, सितंबर में ये होने वाला है, ahead of the ICC world cup, ठीक है, ये इतना नहीं पढ़ना, देखो सितंबर में ये होगा और मिक्स जेंडर क्रिकेट टूर्नामेंट है ये, जो मैंने आपसे बोला था, ये मेल फीमेल का अलग से कुछ नहीं होता है, ठीक है। अब देखिए in 2019 team India South has won the cup after beating host England. तो ये लास्ट टाइम 2019 में हुआ था, इंग्लैंड में हुआ था, जहां पे इंडिया ने इसको जीता था। तो एक इंफॉर्मेशन स्टैटिक ये आपके सामने है, ये बन सकती है आपसे, ठीक है, तो ये देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे एक पॉइंट हमने एक्सप्लेन कर दिया आपको, आगे बढ़ते हैं। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, अगर हम 2023 की बात करें दोस्तों, तो 2023 में क्या क्या इंडिया में होने वाला है। 23 में क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा, ठीक, 23 में ही इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का सेशन मुंबई में होगा, मैंने पढ़ाया आपको। 23 में ही नेशनल डेल्फिक गेम्स होंगे और 23 में ही आपका जी ट्वेंटी समिट भी होगा। तो ये सब रिवीजन पॉइंट है, क्या क्या 23 में होगा, ठीक है, देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, ठीक है, साइंस एंड टेक की बात करते हैं। साइंस एंड टेक, तो साइंस एंड टेक में हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन क्या है, Food and Drug Administration USA authorizes first breath test for COVID nineteen infection. इसका मतलब क्या हुआ, देखिए पूरी इंफॉर्मेशन देखिए, देखिए दोस्तों यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, Food and Drug Administration of the USA has authorized the first device named Inspect IR COVID-19 breathalyzer to detect COVID-19 in breath samples। ठीक है दोस्तों, आपको पता है कि मतलब वैसे देखा जाए डोमेस्टिक लेवल पे बहुत सारे देशों में हमने, हमारे इवन इंडिया में हमने ब्रेथ एनालाइजर बनाया है, मतलब ब्रेथ के थ्रू आप जान सकते हो कि मतलब कोविड नाइन्टीन कोई इन्फेक्ट है कि नहीं।
लेकिन अभी तक मतलब कि ग्लोबल लेवल पर किसी को भी पहचान नहीं मिली किसी प्रोडक्ट को। तो एफडीए जो है यूएसए का, इसने ग्लोबल लेवल पे पहले डिवाइस को पहचान दे दी है, जिसका नाम है इंस्पेक्ट आईआर कोविड नाइनटीन ब्रेथलाइजर। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि पूरे दुनिया में फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन का एक जलवा है, एक मतलब मुकाम है इनका। तो ये जो बोलते हैं मानी जाती है बात। ये डब्ल्यू एच ओ ने नहीं किया है, अभी ये एफ डी ए ने किया केवल। तो एफ डी ए यूएस ने ऑथोराइज कर दिया है पहला device inspect I R COVID nineteen breathalyser to detect COVID nineteen in blood samples. ठीक है, एक पॉइंट हमारा ये हो गया। देखिए, the device was 91.2% accurate at identifying positive test sample. 91.2% ये एकदम मतलब बढ़िया आइडेंटिफाई कर लेता है कि हाँ ये बंदा पॉजिटिव है। And 99.3% accurate at identifying negative test sample. और 99.3% ये एक्यूरेट बोलता है कि नहीं हाँ ये नेगेटिव नहीं है। तो अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये एक तो पॉइंट हमारा ये हो गया। तो आपको नाम ध्यान देना क्या है, नाम इंस्पेक्ट आईआर, इंस्पेक्ट आईआर, ये याद कर लीजिए बस। ठीक, अब रीजन की बात करें दोस्तों, अभी रिसेंटली में Novavax announced the first emergency use authorization of COVID-19 vaccine for adolescents falling in the age of the bracket of बारह अठारह years in India. ये मैंने पढ़ाया था आपको नोवावैक्स के बारे में। और देख लीजिए, DCGI has approved the corona vaccine Biological E Limited Corbevax for children. ये भी आपको मैंने पढ़ाया हुआ है, ठीक है, इसको भी याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे। यहां पर हम बात करेंगे एमओयूज एग्रीमेंट एंड पार्टनरशिप की, जहां पर पहली इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों, TCS gets deal from the UK Financial Ombudsman Services. अगर कल आपने हमारा पेड बैच क्लास में पढ़ा होगा तो कल मैंने आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन स्कीम मैंने पढ़ाई थी, जहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने digital transaction, banking and NBFC ombudsman को एक कर दिया है। सेम वैसे यूके की बात, India is the first country, India is the first country जिसने कारनामा किया है। यहाँ क्या लिखा है, यूके फाइनेंशियल ऑम्बुड्समैन। सेम वैसे ही यूके में जो बॉडी है जो कि फाइनेंशियल ऑम्बुड्समैन का मतलब क्या होता है, अगर मान लीजिए आपकी किसी बैंक से कंप्लेन है और बैंक आपकी बात नहीं सुन रहा है, तो आप बैंकिंग ऑम्बुड्समैन कंप्लेन कर सकते हो। सेम वैसे ही तो यूके का जो फाइनेंशियल ऑम्बुड्समैन है उसके डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए टीसीएस एग्रीमेंट हुआ है। मतलब देखिए पूरी इंफॉर्मेशन देखिए, टीसीएस टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज नाम जानते हैं आप लोग, तो has been chosen as a strategic partner by the UK's financial ombudsman service to accelerate digital transformation. यानी इनका जो काम डिजिटली मतलब इनके ऐप को डेवलप करना, इनके प्लेटफॉर्म को डेवलप करना और अपग्रेड करना, क्लाउड बढ़ाना, स्टोरेज बढ़ाना, वो सब चीज़ें। तो टीसीएस जो है वो यूके फाइनेंशियल ऑम्बुड्समैन का पार्टनर बन गया है टू एक्सेलरेट डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। देख लीजिएगा।
ठीक है दोस्तों, तो एक इन्फॉर्मेशन ये आपको हम दे रहे थे, ठीक। तो TCS will help future proof of ombudsman, तो कहने का मतलब भविष्य की टेक्नोलॉजी डेवलप करेगा। ये पढ़ना आपको नहीं है, बस आप ध्यान दो जो मैंने बताया। तो टीसीएस जो है ये यूके के फाइनेंशियल ऑम्बुड्समैन का डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन करेगा। तो आपके सामने ये पॉइंट है, हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। The company will also develop and maintain a complaint management and reporting system, ठीक है। तो कंपनी ये भी मेंटेन करेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वेपन सिस्टम की। Indian Air Force tie up with the IIT Madras to develop solution to maintain weapon system. तो हमारे देश में इंडियन एयरफोर्स ने आईआईटी मद्रास से एग्रीमेंट किया है to develop solution to maintain weapon system. देखिए दोस्तों, यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं, इंडियन एयरफोर्स। तो इंडियन एयरफोर्स ने एग्रीमेंट किया विद द आईआईटी मद्रास के साथ, ठीक है। Have signed MOU for technology development and finding indigenous solution for the sustenance of the various weapon system. तो सिंपल सा मतलब ये है कि मतलब इंडियन एयरफोर्स अपने हथियारों के रखरखाव मेंटेनेंस के लिए किसी अब बाहरी कंपनी से बात नहीं करेंगे। ये इंडियन एयरफोर्स आईआईटी मद्रास के जो स्टार्टअप्स हैं या जो इनके एलुमनाई हैं उनसे बात करेंगे कि वेपन सिस्टम को कैसे रख, ठीक ठाक रखें, मेंटेन रखें। जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों आपको याद होगा अभी एक मिसाइल अपने आप उड़ी और पाकिस्तान में गिर गई जाकर, देखा था ना आप लोगों ने, बड़ा बवाल हुआ इसमें, इंडिया में कुछ नहीं बोल रहे थे। तो मतलब उसी है सिस्टम को ऐसे मतलब मेंटेन रखें, सेफ रखें सबके लिए आईआईटी मद्रास, ठीक है। आपके सामने एक पॉइंट है, देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। नेक्स्ट पॉइंट हमारा इंपॉर्टेंट डेज को लेकर है और डेज में पहली इंफॉर्मेशन आपके पास देखिए, ये बड़ी अच्छी इंफॉर्मेशन है। Punjab National Bank commemorate one twenty eighth foundation day. तो पंजाब नेशनल बैंक ने अपना एक सौ अट्ठाईसवां फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया, एक सौ अट्ठाईसवां फाउंडेशन डे सेलिब्रेशन, ठीक है, मतलब एस्टैब्लिशमेंट ईयर की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, पंजाब नेशनल बैंक ने 12 अप्रैल 2022 को अपना एक सौ अट्ठाईसवां फाउंडेशन डे मनाया, पंजाब नेशनल बैंक ने, ठीक है। पीएनबी के बारे में हिस्ट्री मैंने पढ़ाई है। पीएनबी को हम लोग क्या बोलते हैं? पीएनबी को हम लोग बोलते हैं फर्स्ट इंडियन बैंक बोलते हैं ना, पहला इंडियन बैंक। तो पीएनबी को हम लोग पहला इंडियन बैंक भी बोलते हैं। एस्टैब्लिशमेंट ईयर 12 अप्रैल नाइनटीन, अरे सॉरी, ठीक है, 1894। तो पीएनबी का एस्टैब्लिशमेंट ईयर आपको हमने बताया कि मतलब ये है, और पीएनबी को हम फर्स्ट इंडियन बैंक बोलते हैं। इसने अपना एक सौ अट्ठाईसवां फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया, ठीक है। देखिए दोस्तों, on the occasion of the foundation day MD CEO of the PNB Atul Kumar Goyal. तो अतुल कुमार गोयल जो है ये पीएनबी के एमडी सीईओ हैं। इन्होंने लॉन्च किया है a cardless cash withdrawal service and virtual debit card for its customer. इसका मतलब क्या है दोस्तों, आपको याद होगा इस बार के मॉनेटरी पॉलिसी में हमारे आरबीआई ने क्या बोला था कि हम अब कार्डलेस कैश निकालेंगे एटीएम से, वही बात हो रही है।
वही बात हो रही है। यहाँ पर क्या बोला गया कि इस मौके पे क्या लॉन्च किया, cardless cash withdrawal service and a virtual debit card for this customer. Virtual debit card आपके एप्लीकेशन पे होगा पीएनबी के, तो उस नंबर को आपको पुट करना होता है, पैसे आपके निकल जाएंगे, ठीक है, देख लीजिएगा। अगर हम पीएनबी की बात करें, the bank was founded by the eminent freedom fighter Lala Lajpat Rai ji. तो लाला लाजपत राय जी फाउंडर थे इस बैंक के। पीएनबी का हेडक्वार्टर पहले लाहौर में था। जब ये हमारा देश आज़ाद हुआ, पार्टीशन हुआ, तो लाहौर से ये कहाँ गया, दिल्ली आ गया। तो पीएनबी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, दिल्ली में है, याद रखिएगा, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। वर्ल्ड आर्ट डे, तो विश्व कला दिवस 15 अप्रैल को हम मनाते हैं। इस बार क्या हुआ, इस बार कोई थीम नहीं है, तो बस आपको वर्ल्ड आर्ट डे याद रखना है, 15 अप्रैल डेट है आपकी, बस ये, और कुछ नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। एक पॉइंट हमारे पास ये हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। अब यहाँ बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश का स्थापना दिवस स्टेटहुड डे 15 अप्रैल को सेलिब्रेट किया गया। हिमाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं दोस्तों, ध्यान सुनना, देखो यहाँ पे, तो हिमाचल प्रदेश is observe 15 April Himachal day. Himachal Pradesh ने 15 अप्रैल को अपना हिमाचल डे मनाया, ठीक, क्योंकि इसी दिन 15 अप्रैल को हिमाचल प्रदेश को पूरे एक राज्य के रूप में दर्जा दिया गया। पूर्ण राज्य का मतलब क्या होता है समझिएगा दोस्तों। देखिए 1948 में 1948 में हिमाचल प्रदेश को बनाया गया, ठीक, क्या बनाया गया, यूटी बनाया गया, यूटी। 1948 में हिमाचल प्रदेश को यूटी बनाया गया, ठीक। फिर क्या हुआ, फिर आगे 1971 में हिमाचल प्रदेश को देश का 18वां राज्य बनाया गया और डेट क्या थी, डेट आपकी थी 15 अप्रैल, ठीक है। तो 15 अप्रैल को, 15 अप्रैल 1971, तो हिमाचल प्रदेश पूरे एक स्टेट के रूप में, 18वां स्टेट था हमारे देश का ये, उभरा तो याद रखिएगा, ये 18वां स्टेट था, ये भी याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश। आपके एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे बनते हैं, ठीक है, याद कर लीजिएगा। It was on this day in 1948 Himachal Pradesh was created as a province of India. मतलब 1948 में क्या हुआ था, 1948 में इसको एक प्रांत बनाया गया था, बट यूटी था ये। 1971 में क्या बना, ये बना एक पूरा राज्य बना, इसे मत भूलिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टेट लेवल न्यूज की बात करें आपसे, तो पहली इंफॉर्मेशन आपके लिए, Tamil Nadu observe Ambedkar birth anniversary as the equality day. Tamil Nadu सरकार ने क्या बोला कि हर साल 14 अप्रैल को तमिलनाडु गवर्नमेंट इक्वालिटी डे मनाएगी, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे तो तमिलनाडु चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन, ठीक, इन्होंने बर्थ एनिवर्सरी अनाउंस की है डॉक्टर अंबेडकर की ऑन 14 अप्रैल, ठीक, और इसको इक्वालिटी डे के रूप में मनाने की बात बोली है अब से हर साल 14 अप्रैल को इक्वालिटी डे मनाएगी तमिलनाडु गवर्नमेंट, ये देख लीजिएगा, ठीक है। एक पॉइंट आपके पास ये है।
और देखिए दोस्तों extra information, the DMK government already declared Periyar birth anniversary on September 17 as the social justice day. इसके पहले तमिलनाडु गवर्नमेंट ने क्या बोला था, अ, 17 सितंबर को ये लोग क्या मनाएंगे, सोशल जस्टिस डे मनाएंगे, सोशल जस्टिस डे मनाएंगे, क्योंकि इस दिन पेरियार जी का बर्थडे था। तो एक पॉइंट हमारे पास ये है, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन है हमारे पास दोस्तों। ये थी हमारी आज की खबर। और जैसा आप जानते हैं मेरा नाम Abhijeet Mishra है, मैं पढ़ाता हूँ Unacademy प्लेटफॉर्म पे। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी प्रोफाइल Unacademy पर जाइए आप लोग, वहाँ पे सर्च ऑप्शन पे जाइए और वहाँ पे मेरा नाम सर्च कर लीजिए, तो आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी। और इसके एमसीक्यूज हम करते हैं रात टेन टेन पर, लेकिन आज हमारी ट्रेन है तो इसके एमसीक्यूज हम कल करेंगे, टुमारो करेंगे जब मैं घर पहुँच जाऊँगा दिल्ली से, ठीक है। तो आज हमारा एमसीक्यूज रात वाला नहीं है क्योंकि मैं ट्रैवलिंग में रहूँगा और ट्रैवलिंग मेरी ट्रेन जो है वो शाम को ही है, तो शाम से ही Class हमारी नहीं हो पाएगी, है ना, ध्यान दीजिएगा। और दोस्तों अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी बात, आपका प्राइस बढ़ने वाला है। एक बात और देखो ध्यान से, तो प्राइस बढ़ना था ये आपको बताइए, अभी तक इसकी डेट एंडिंग नहीं आई है, तो अभी भी मौका आपके पास है, आप पुराने फीस में आप एडमिशन ले सकते हैं। अभी पुरानी फीस कब तक चलेगी हमें नहीं मालूम, ठीक है। और ध्यान देना इस बार जो प्राइस बढ़ेगी वो 25% बढ़ सकती है प्राइस, है ना, 10% बढ़ने की बात हुई थी लेकिन और बढ़ सकती है, तो इसी बीच आप एडमिशन ले सकते हो, ठीक है दोस्तों, ध्यान देना। तो कैसे आप लोग एडमिशन, प्लस की फीस कितनी है आपकी, तो प्लस की फीस है 2 साल की आपकी 7,800 रुपये और एक साल की फीस कितनी है आपकी 6,500 रुपये। तो अगर इसको ज्वाइन करना है आपको तो हमारा कोड लगाइए AVP10 और आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा, फीस कम हो जाएगी आपकी, ठीक है। अच्छा, आइकॉनिक फीस कितनी है आपकी, तो 24 महीने की फीस आपकी है दोस्तों 9,360 रुपये और 12 महीने की आपकी 7,800 रुपये। इसमें भी आपको 10% डिस्काउंट चाहिए तो कोड लगाइए हमारा A P, AVP10 और आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन ध्यान रहे दोनों फीस में डिफरेंस क्यों है। Unacademy आपको आस्क डाउट फीचर दे रही है। आस्क डाउट फीचर का मतलब ये होता है दोस्तों कि आप अगर मान लीजिए हमारे कोर्सेज पढ़ रहे हैं, कोई डाउट आपको है तो उस डाउट का स्क्रीनशॉट लीजिए, अपने ऐप पर या वेब पर जाइए, आस्क डाउट के फीचर पर जाइए और वहाँ पर इसे अपलोड कर दीजिए क्वेश्चंस। Unacademy की तरफ से आपको मिलेगा सोल्यूशन। अगर आप आइकॉनिक से एडमिशन लेते हैं तो आपको हमेशा सोल्यूशन में प्रेफरेंस मिलेगी, हमेशा आपको प्लस वालों को बाद में मौका मिलता है। वैसे दोस्तों Class में ड्यूरिंग Class आप अपने फेवरेट educator से बात कर सकते हो, पता है आपको, एंड डाउट सॉल्व कर सकते हो। तो अगर आप आइकॉनिक एडमिशन लेते हो, ठीक, तो आपको ये प्रायोरिटी पहले मिलती है, प्लस वालों को बाद में मिलती है। तो ये अंतर केवल है, कुछ अंतर नहीं है दोस्तों, ठीक है। चलिए गाइस, तो इसके क्वेश्चन के लिए हम कल मिलेंगे आपसे। एमसीक्यूज कल हो गई Class हमारी, क्योंकि आज हमारी Class नहीं हो पाएगी, ठीक है। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए और अच्छे से पढ़ाई करिए। थैंक यू सो मच, आपका दिन मंगलमय।